जो हमारा नेक्स्ट अड़्जस्मेंट है अड़्जस्मेंट नमबर पांच और यहाँ पर हम बात कर लेते हैं अड़्जस्मेंट नमबर फाइब में सपोस करते हैं इंट्रस्ट या फिर हम इंट्रस्ट की बात कर लेते हैं पहले इंट्रस्ट अन क्यापिटल ठीक है? Interest on Capital की बात करते हैं इसका क्या adjustment होगा? बहुत important है सबसे पहले तो आपको ये तै करना होगा कि जनाब interest on capital होता क्या है? income होता है, expense होता है या assets होता है, या liability होता है पहले तो आपको ये decide करना होगा बताएं, interest on capital क्या होता है business के लिए? interest on capital, अब मैं एक example लेता हूँ हर बार मैं बताता हूँ एक example लेता हूँ, आप बताईएगा मुझे मान लिजिए ये business है, ठीक है? और business के अंदर मान लिजिए ये honor है तो honor ने जो पैसे business में लगाए होंगे उस पैसे को जो भी इसने fund लगाया होगा उस fund को पता है क्या नाम बोलते है? capital और एक बात मुझे बता दीजिए, आप इमानदारी से business और honor अलग-अलग होता है ये एक ही होता है? अलग-अलग होता है तो एक तरीके से मान लेते हैं कि इसने business को पैसे उधार दे रखे हैं suppose कर हो एक लाख रुपे अगर इसने interest demand किया तो किस पे demand कर रहा है ये? capital पे तो concept क्या बन गया? interest on? capital तो बताओ अब business जब इसे इस पे interest देगा तो business के point of view से क्या है ये? खर्चा interest क्या होगा? खर्चा होगा, नहीं समझे बात? समझ गया ना? तो interest on capital का अगर मेरे से पूछ हो तो ये होता है expense है अब मुद्दे की बात सर इसके अंदर भी क्या दो जगे गीवन हो सकता है? बिल्कुल ये या तो आपको गीवन हो सकता है कहां पे? trial balance में या फिर आपको कहां गीवन हो सकता है ये? adjustment में सर अगर trial balance और adjustment की हम बात करते है अगर गीवन हुआ trial balance में तो कितने entry जाएगी? एक entry और एक entry पता है कहां जाएगा? क्यूंकि खर्चा है तो profit and loss के debit side समझ जाते हो ना? profit and loss के debit side का मतलब यानि two side में नहीं समझते हो तो आज हम एक किसके बाद question भी करने वाले है practical उसमें सब clear हो जाएगा ठीक है? दूसरा adjustment में हुआ तो कितने जगह record करना चाहिए हमें? we should be record दो जगह पर हमें करना है दो जगह कहां करना है सर? एक तो हमें करना पड़ेगा ये एक हो जाएगा add हो जाएगा हमारा in capital in capital अब बताइए मैंने बोला add in capital तो बताइए ये कहां पर add हो रहा होगा capital कहां जाता है? बताइए balance sheet में और balance sheet के कहां पर liability side में ठीक है? दूसरी entry खर्चा है that's why ये पहुँच जाएगा profit and loss के debit side interest on capital आपको percentage के terms में भी दे सकता है तो percentage से निकालना तो आपको आता है ना जैसे एक लाग बोला 10% तो एक लाग पे 10% क्या होगा हमारा? 10,000 समझे बात? तो interest on capital हो सकता है कहां हो? trial balance में trial balance में होगा तो क्या करेंगे? बताओ सिर्फ P&L में दिखा देंगे profit and loss के debit में लेखिन अगर हुआ कहां पे? adjustment में तो कहां दिखाएंगे? दो जगह है एक जाएगा capital में add हो जाएगा दूसरा कहां चले जाएगा? profit and loss के debit में यह adjustment number था हमारा 5 6 देखते हैं 6 adjustment देखते हैं यहां तक कोई doubt? 6 adjustment है हमारा bad debts 6 adjustment है हमारा bad debts most important है यह और bad debts का भी आधा part होगा इसके बाद एक provision for doubtful debts भी आएगा इसके बाद पहले हम सिर्फ bad debts के उपर focus करेंगे bad debts क्या होता है? business के लिए खर्चा? नुकसान? तो bad debts भी दो जगह given हो सकता है न? कहां कहां given हो सकता है आपका? हो सकता है यह trial balance के अंदर given हो तो sir trial balance के अंदर तो हमने देख भी रखा है trial balance में given होगा तो पता है कहां जाएगा यह तो यह जाएगा हमारा profit and loss के debit side समझे बात? तो यह जाएगा profit and loss के debit side लेकिन दूसरा कहां given हो सकता है? adjustment में अगर adjustment में हुआ तो कितनी entry करनी चाहिए? बताइए दो entry करनी चाहिए दो entry कहां कहां? एक तो चला जाएगा हमारा less हो जाएगा debtor में क्योंकि जब कभी भी bad debts होगा तो आप खुद समझे bad debts के case में हमारा debtor तो घट जाएगा न? bad debts मतलब debtor गया? किस से कर देंगे? debtor से और debtor कहां होता है? बताओ balance sheet के asset side में ठीक है न? balance sheet के asset side दूसरी entry की अगर हम बात करें तो कहां जाएगा? क्योंकि नुक्सान है यह तो दूसरी entry चले जाएगी हमारी profit and loss के debit side में चला जाएगा profit and loss के debit side ठीक है? तो अभी हमने कितने adjustment देख लिए? adjustment number 5 adjustment number 6 देखा important था यह भी और एक हमने adjustment 4 भी देखा था इससे पहले तो 6 adjustment होगे continue में आप note करिए bad dates का क्या था? दुबारा repeat कर देता हूँ sir bad dates में क्या होगा? trial balance में हुआ तो सिर्फ profit and loss में और adjustment में हुआ तो एक तो debtor से minus और दूसरा profit and loss के debit में कोई doubt यहां तक? नहीं इसके बाद जो हम करने वाले हैं वो करेंगे एक practical question करेंगे हैं